नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। दोस्तों, कल हमने वीडियो के अंदर साफ साफ यहाँ पे डिस्कशन किया था, जो आप कल वाली वीडियो देखेंगे तो उसमें हमने कहा कहा था साफ साफ कि भाई यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है। शॉर्ट बिल्डअप अगर मतलब हो रहा है तो मतलब शॉर्ट पोजीशंस बिल्ड की जा रही हैं, यानी कि सिंपल कि मार्केट के अंदर जो है 17,500 से लेकर 17,400 के बीच जो रेसिस्टेंस है वो बरकरार रहेगा। और कल हमने डिस्कशन भी किया था, मैंने आपको साफ साफ ये कहा था कल, अगर आप option chain कल की वीडियो अगर आपने देखा होगा तो हमने डिस्कशन ये किया था कि भाई ऊपर 17,400 और 17,500 जो है प्रॉपर रेसिस्टेंस की तरफ काम करेंगे और 17,200 के आसपास जो है वहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट है। तो दोनों के दोनों लेवल जो हैं ये एक सपोर्ट का काम जिसने पूरा दिन काम किया, और 400 और 500 दोनों ने रेसिस्टेंस का काम जो कि पूरा दिन काम किया। तो दोनों दोनों लेवल ने यहाँ पे काम किया, रिस्पेक्ट किया मार्केट को, और इसी रेंज के अंदर हमारा मार्केट भी क्लोज हो गया। तो दोस्तों ओवरऑल जो है मार्केट के अंदर दोनों तरफ की प्रीमियम ईटिंग हो गई, क्योंकि दोनों तरफ सेलर्स मौजूद थे, कल हमने देखा भी था। और यही चीज़ हमने कल डिस्कशन भी किया था कि मार्केट एक छोटी रेंज के अंदर प्ले कर सकता है, ठीक है। तो कल हमने डिस्कशन ये चीज़ कर ली थी, आपको ये बताया भी था कि भाई जो तीन ट्राइंगल हैं, अगर लोगों ने जिन लोगों ने मतलब कल की वीडियो देखी हुई है तो मैंने यही सेटअप जो है बना के दिया था कल के दिन भी, और आपको साफ साफ समझाया था कि तीन तीन ट्राइंगल इस वक्त यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे। एक ये बड़ा वाला ट्राइंगल, एक ये छोटे वाला ट्राइंगल, एक सबसे छोटा वाला ट्राइंगल, ठीक है। ये तीन ट्राइंगल इस वक्त मैं दोबारा से इन्हीं ट्राइंगल्स के बारे में चर्चा करूंगा आज दोबारा से। तो यहाँ पर साफ साफ क्लियरिटी थी हम लोगों को कि यहाँ पर 17,500 17,400 जो है वो ऑलरेडी option chain के ऊपर एक रेसिस्टेंस का काम कर रहा था। तो यहाँ पर जैसे ही मार्केट इस लेवल के आसपास गया और कल के हाई को भी वहाँ पर ब्रेक नहीं कर पाया, तो वहाँ पर जैसे ही मार्केट खुला आपका 17,442 के आसपास वहाँ पर सेलिंग प्रेशर आया। क्यों आया? क्योंकि सत्रह क्योंकि 17,400 और 17,500 दोनों पे कॉल लेटर मौजूद थे। ये चीज़ कल डिस्कशन किया था। तो भाई कॉल लेटर मतलब मौजूद हैं तो वहाँ पर उस कॉल लेटर जब तक पोजीशन क्लोज नहीं करेंगे तब तक मार्केट ऊपर नहीं जा सकता, ठीक है। तो वही हुआ, मार्केट ने एक्चुअली इन दोनों लेवल्स के नीचे ही मार्केट को क्लोज भी क्लोजिंग भी मिली, ठीक है। तो ख्याल रखिएगा इस चीज़ का कि option chain काम करती है live market में अगर आप उसको देखना जानते हो तो। दूसरी चीज़ कि अगर यहाँ पे प्राइस एक्शन के बेसिस के ऊपर देखोगे तो यहाँ पर एक बड़ी कैंडल मिली। बड़ी कैंडल मिलने के बाद यहाँ पर कंसोलिडेशन हो रहा है, याद रखिएगा ये मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है, तो लगातार दो दिन कंसोलिडेशन हो चुका है, ठीक है, ख्याल रखिएगा इस चीज़ का। तो यहाँ पर ऐसे कंसोलिडेशन देखिए पिछली बार भी हुए हैं, यहाँ पे दो से तीन दिन भी कंसोलिडेशन हो सकता है, ठीक है। तो एक बड़ी कैंडल, अब देखिए यहाँ पे ये मिली बड़ी ग्रीन कैंडल, अब यहाँ पर दो दिन कंसोलिडेशन हुआ, ठीक है, दो दिन कंसोलिडेशन हुआ। तो यहाँ पर जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये एक बड़ी कैंडल मिली, दो से तीन दिन कंसोलिडेशन चला, पोजीशंस नहीं बिल्ड की गई, फिर दोबारा से एक बड़ा मूव आया। तो यहाँ पर यहाँ पर जो है ऐसा ही मूव मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, कि भाई यहाँ पर एक बड़ी कैंडल मिली, दो से तीन दिन अब मार्केट थोड़ा सा एक रेंज में फंस सकता है। रेंज में फंसने के बाद या तो वो ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दे या फिर नीचे की तरफ ब्रेकआउट दे, एक बड़ी कैंडल आपको दो से तीन दिन बाद मिलेगी। तो दो दिन ऑलरेडी हो चुके हैं, तो कल का दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, तो इसका ख्याल रखिएगा। तो अगर तो मैं यही बोल रहा हूँ आपको अब फ़िलहाल प्राइजेशन के बेसिस के ऊपर कि आपको यहाँ पर ख्याल रखना होगा कि पहली चीज़ तो हम डाटा पॉइंट्स भी देखेंगे, डाटा पॉइंट्स के हिसाब से हमको पता लग जाएगा कि मार्केट के अंदर जो है अब यहाँ पर किस तरफ का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आने की संभावना है, तो वो चीज़ हम देखेंगे। तो हमको यहाँ पे क्लियरिटी डाटा पॉइंट्स के बेसिस के ऊपर मिलेगी, ठीक है। तो डाटा पॉइंट्स पहले चेक कर लेते हैं। तो प्राइजेशन जो है वो अभी भी यही बता रहा है कि मार्केट रेंज में फंसी हुई है और मार्केट जो है वो अपने दो दिन से कंसोलिडेशन कर रही है, ठीक है। अब हम फटाफट से डाटा पॉइंट को चेक कर लेते हैं। डाटा पॉइंट्स जो है वो दोस्तों क्लियर कर देते हैं मार्केट की डायरेक्शन क्या हो सकती है। तो आप यहाँ पे चेक करेंगे कि डाटा पॉइंट्स जो है ना वो आज भी यही बता रहे हैं कि आज शॉर्ट बिल्डअप हुआ है। तो यहाँ पर मैंने कल भी क्लियर किया था कि जब तक लॉन्ग बिल्डअप नहीं होगा जब तक मार्केट ऊपर नहीं जा सकती रेसिस्टेंस तोड़ के। रेसिस्टेंस कौन सा है? सत्रह हज़ार चार सौ से लेके सत्रह हज़ार पाँच सौ का। क्लियर? तो रेसिस्टेंस जब तक नहीं टूटेगा जब तक लॉन्ग बिल्डअप नहीं होगा। तो आज भी लॉन्ग बिल्डअप नहीं हुआ है, तो ये रेसिस्टेंस अभी भी ऐसे के ऐसे के ऐसे ही काम करेगा, ख्याल रखिएगा इस चीज़ का, ठीक है। तो आज भी शॉर्ट बिल्डिंग हुई है, शॉर्ट मतलब बिल्डअप हुआ है, तो it is negative for the market actually. तो डाटा पॉइंट्स जो है वो नेगेटिव ही हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ कि यहाँ पर अगर मैं बात करूँ पोजीशंस की, ऑप्शंस के ऊपर, तो यहाँ पर आज कुछ फ्रेश पोजीशंस बनी नहीं है, हर तरफ जो है पोजीशंस क्लोज होती हुई नज़र आई हैं। तो प्रोप्राइटर्स ने दोनों तरफ का प्रीमियम ईट करने के बाद पुट सेलिंग कॉल सेलिंग आज क्लोज की है, कोई नई एक्टिविटी नहीं की है। F I Is as usual तीन दिन हो गए हैं लगातार वो ऑप्शंस में एक्टिव नहीं है, डी I S भी एक्टिव नहीं है। और इन लोगों ने जो है कॉल बाइंग जो है वो लॉस में क्लोज की है, क्योंकि इन्होंने कल कॉल बाइंग बहुत ज़्यादा की थी retail traders ने, तो आज मार्केट ने कुछ भी इनको मतलब ऊपर प्रॉफिट बुक करने का बिल्कुल टाइम दिया ही नहीं, तो इन लोगों का लॉस क्लोज हुआ है। साथ में अब जब इनको लॉस हुआ कॉल बाइंग में तो आ, मतलब इन्होंने पुट सेलिंग आज कर दी है, ठीक है। मतलब इनका क्या है ना, इनका सीन क्या है रिटेलर्स का कि इनकी बुलिशनेस ख़त्म नहीं हो रही है।
ठीक है। और जब तक इनकी बुलिशनेस ख़त्म नहीं होगी तब तक मार्केट ऊपर नहीं जाएगा। जैसे ही ये बेरिश हो जाएंगे ना, उसी दिन मार्केट ऊपर जाएगा, ख्याल रखिएगा इस चीज़ का। जब तक अभी भी ये बुलिश ही हैं, ठीक है ना, अभी भी retail traders बुलिश ही हैं, तो इन्होंने अपनी पोजीशंस इंक्रीज की है फ्यूचर्स में और पुट सेलिंग इंक्रीज की है। तो ऑप्शंस में जो नई पोजीशंस बनी हैं वो केवल retail traders की ही बनी है, ठीक है। और बाकी जो पोजीशंस हैं वो कल बनेंगी अगर कोई बड़ा प्लेयर वहाँ पे एक्टिव होगा या नहीं होगा, ठीक है, होगा तो ज़रूर। तो वहाँ पे जो है फ्यूचर्स के डाटा के हिसाब से उनको कॉल राइटिंग की पोजीशन बनानी चाहिए, ठीक है। तो प्रेडिक्शन जो है वो नेगेटिव है, फ्यूचर्स का डाटा जो है वो नेगेटिव है, एक्टिव नहीं है अभी कोई भी, केवल रिटेल ट्रेडर एक्टिव है जो कि अभी आ, बना के बैठा है पोजीशंस पुट सेलिंग की। तो अब हम option chain देख लेते हैं फाइनली। तो option chain देखने का 24 फरवरी की option chain है ये। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर कुछ भी ज़्यादा एक्टिविटी नहीं मिलेगी अभी आपको फ्रेश, क्योंकि ये पोजीशन नहीं बनी है, कल बनेंगी, ठीक है। तो यहाँ पर लेकिन रेसिस्टेंस के हिसाब से आपको सत्रह पाँच सौ के ऊपर आज फ्रेश कॉल राइटिंग दिखेगी, ठीक है। और थोड़ी सी कॉल राइटिंग मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़ी सी है, क्योंकि यहाँ पर नई option chain पे कल काम शुरू होगा तो ज़्यादा नहीं है, लेकिन हाँ जो जो भी है एक्टिविटी वो अभी भी सत्रह चार सौ सत्रह पाँच सौ जो है वो रेसिस्टेंस का काम करेगा, ठीक। और यहाँ पर जो है ये पुट राइटिंग जो दिख रही है सत्रह हज़ार चार सौ के ऊपर और सत्रह हज़ार ये तीन सौ के ऊपर, ये पुट सेलिंग किसने की है? retail traders ने की है। तो सत्रह तीन सौ के नीचे जाना बहुत ज़रूरी है मार्केट को, क्योंकि इनको अगर लॉस करवाना है रिटेल ट्रेडर को तो वो सत्रह तीन सौ के नीचे मार्केट को जाना ज़रूरी है। और ऊपर से ये कॉल राइटिंग है अवेलेबल ऑलरेडी, ठीक है। तो ख्याल रखिएगा इस चीज़ का। तो यहाँ पर सत्रह तीन सौ के नीचे मार्केट को जाना है, इनको लॉस करवाना है, तो आप देखेंगे सत्रह हज़ार के आसपास जो है वो एक पुट बाइंग की एक्टिविटी भी नज़र आ रही है। तो ये पुट बाइंग जो है वो एक्चुअली ये बताती है कि मार्केट के अंदर जो option chain है वो एक डाउन साइड वीकनेस बता रही है, ठीक है ना। तो कॉल राइटर्स एक्टिव हैं, ये पुट सेलर्स भी एक्टिव हैं, लेकिन ये पुट सेलर्स retail traders हैं, उनको लॉस पहुंचना ही पहुंचना है। और यहाँ पर पुट बाइंग भी दिख रही है। तो ओवरऑल जो है डाउन ट्रेंड का इशारा कर रही है option chain जो है। तो यहाँ पर खतरा अभी भी बरकरार है मार्केट के ऊपर और बेरिशनेस अभी भी बरकरार है। तो ख्याल रखिएगा इस चीज़ का। और मैंने आपको लाइव Telegram के ऊपर बताया भी था क्लोजिंग से पहले डाटा जो है वो बेरिश है और क्लोजिंग डाटा भी अभी बेरिश ही आया है, ठीक है ना। तो अब ध्यान से समझिएगा एक चीज़ और कि यहाँ पर अब जो फाइनल जो ये बचा है इम्पोर्टेंट लेवल जिसके नीचे मतलब आपको एक बड़ा मूव मिल सकता है, वो है ये, ठीक है ना, 225 के आसपास।
225 के आसपास, ठीक है। तो यहाँ पर ये ब्रेकआउट लेवल था, यहीं पे सपोर्ट मिला, फिर यहाँ पे कंसोलिडेशन किया, ठीक है, मार्केट ने। तो अब यहाँ पे इसी सपोर्ट के आसपास खड़ा है 225 के आसपास, है ना। मार्केट 225 के नीचे जाएगा तो फिर आपको ये मार्केट कम से कम कम से कम जो है आपको यहाँ पे नजर आएगा इस लेवल के आसपास, 17,000 के आसपास, और वहाँ पे पुट बाइंग भी दिख रही है। तो अल्टीमेटली मैं ये नहीं कह रहा सत्रह, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि 17,000 आ जाएगा कल ही, लेकिन मैं ये ज़रूर कह रहा हूँ कि 225 के नीचे जैसे ही जाएगा एक मतलब बड़ी गिरावट आपको थोड़ी सी दिख सकती है जो कि डाउन ट्रेंड में रहेगी, ठीक है ना। तो ओवरऑल आपको समझ में आ गया है कि सत्रह पाँच सौ, सत्रह चार सौ जो है वो रेसिस्टेंस है, और साथ में <clears throat> साथ में आपका दो सौ पच्चीस एक मिनिमम सपोर्ट है, जिसके नीचे मार्केट अगर गया तो फिर एक डाउन ट्रेंड जर्नी शुरू हो जाएगी। ख्याल रखिएगा इस चीज़ का, ठीक है। तो ये nifty क्लियर हो गया आपको। Banknifty देख लेते हैं फटाफट से। तो दोस्तों Banknifty थोड़ा ज़्यादा वीक हुआ आज nifty के मुकाबले, है ना। तो इसके अंदर भी वही चीज़ दिख रही है आपको, एक ट्रेंड लाइन मिलेगी आपको जो मैं आपको कल भी दिखाई थी। तो जब तक आपको ये ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट होते ऊपर की तरफ ना दिखे आपको बुलिश नहीं होना है, यही मैं चर्चा कर रहा हूँ डेली बेसिस के ऊपर, अगर आप जानते हैं तो। दूसरी चीज़, अपने को जब तक भी बुलिश नहीं होना है जब तक कि ये वाला जो लेवल है अड़तीस हज़ार चार सौ, ठीक है, अड़तीस हज़ार तीन सौ पैंतीस का लेवल आठ था, लेकिन मोटा मोटा अड़तीस हज़ार चार सौ के ऊपर जब तक क्लोजिंग ना मिले तब तक कोई फ्रेश पोजीशन बुलिश साइड की नहीं बनेगी Banknifty में। स्पेशल डेली बेसिस के ऊपर चर्चा करता हूँ, लेवल्स याद रखिए, रखा कीजिए, आपको हेल्प डेफिनेटली मिलेगी। तो यहाँ पर अब जो इम्पोर्टेंट लेवल बचा है सपोर्ट का, जो सपोर्ट का लेवल बचा है वो है ये वाला, आ, ये वाला दोस्तों, ठीक है। तो यही वो लेवल है। तो ये लेवल है सैंतीस हज़ार तीन सौ के आसपास, ठीक है, thirty seven thousand three hundred। इसके नीचे अगर मार्केट टिकता है Banknifty का तो प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी, ठीक है, Banknifty के लिए। डाटा ऑलरेडी बियरिश है ही, तो इस वक्त ख्याल रखिएगा। और फिर इसके नीचे जो है ना, फिर आपको एक फास्ट मूवमेंट दिखेगी जो कम से कम कम से कम इस लेवल तक आसानी से, जो कि छत्तीस हज़ार आठ सौ का लेवल है, यहाँ तक आपको आसानी से मार्केट जाता हुआ नज़र आ जाएगा, छत्तीस हज़ार आठ सौ पचास का लेवल। लेकिन ये लेवल टूटने दीजिएगा तभी आप ये वाला टारगेट एक्सपेक्ट, एक्सपेक्ट कर सकते हो। nifty के अंदर भी जो है सत्रह हज़ार दो सौ पच्चीस के नीचे मार्केट जाने दीजिएगा, तभी आप नीचे की डाउन ट्रेंड जर्नी एक्सपेक्ट कर सकते हो। डाटा पॉइंट्स फिलहाल के जो हैं वो बेरिश ही हैं, लेकिन अभी फ्रेश पोजीशंस बननी शुरू नहीं हुई हैं ऑप्शंस की। तो यहाँ पर जैसे भी फ्रेश पोजीशंस ऑप्शंस की भी बननी शुरू होंगी ठीक है, तो वो आपको ज़्यादा क्लियरिटी कल दे देगी। और ऑप्शन की कैसी पोजीशन बनेगी कल, वो मैं आपको कल अपने Telegram channel के ऊपर अपडेट कर दूंगा। Telegram channel का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मैं अभी भी यहाँ पर मार्केट के अंदर बुलिश नहीं हूँ, ठीक है। मार्केट अगला मूव जो लेगी वो ऑप्शंस की पोजीशंस के बेसिस के ऊपर लेगी, तो ऑप्शंस की पोजीशन जो फ्रेश बनेंगी बड़े प्लेयर की वो कल बनेंगी। हम वो उसके ऊपर ऊपर हिसाब से अपने आ, कल के ट्रेड्स को एग्जीक्यूट करेंगे, ठीक है। चलिए, उम्मीद करता हूँ लेवल्स आपको समझ में आ गए होंगे, डाटा पॉइंट्स फ्यूचर के फ्यूचर का समझ में आ गया होगा, ऑप्शन में पोजीशंस नहीं है फिलहाल ये समझ में आ गया होगा, प्रेडिक्शन बेरिश है ये समझ में आ गया होगा, सपोर्ट क्या है जिसको टूटने के बाद क्या लेवल आएगा वो भी समझ में आ गया, आ गया होगा। तो इसी के साथ मैं वीडियो क्लोज कर रहा हूँ, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। Thank you, thank you so much for watching this video, thank you.